कोरोना एक भयंकर विश्वव्यापी महामारी घोषित हो चुकी है। ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देकर ज़्यादा फीस वसूली जा रही है। पूरे देश के कई स्कूलों की दुर्दशा छुपी नहीं है। जर्जर होती शालाओं के भवन जहां पर बैठने के लिए समुचित साधन भी नहीं है, वहां पर कैसे शालाएं संचालित हो पाएंगी? कैसे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो पाएगा? और जैसे कि यह महामारी एक संक्रमित बीमारी है जो संपर्क में आने से फैलती है, इसे रोका नहीं जा सकता। चूँकि ना तो इसकी दवाई भी अभी तक ईजाद हुई है और हम कैसे इससे बच सकते हैं। खासकर बच्चे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन तो नहीं कर पाएंगे। इस महामारी से बचने का एक ही उपाय है, वह है कि हम सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें ताकि इस बीमारी से लड़ा जा सके। परिस्थितियां इतनी विषम हो चली हैं कि बच्चे और बुजुर्ग सबसे ज़्यादा इससे प्रभावित हो सकते हैं और आगामी दो तीन महीनों तक स्कूलों और कॉलेजों को संचालित कर पाना संभव ही नहीं है। तो इस साल को जीरो एकेडमिक वर्ष घोषित किया जाए ताकि इस महामारी को फैलने से रोका जा सके और सन 2020 और 2021 को जीरो एकेडमिक ईयर घोषित कर जनरल प्रमोशन देना हितकर होगा। वहीं वर्तमान में स्कूल कॉलेजों को खोलने के लिए समाचारों के माध्यम से जो जानकारी मिल रही है, उससे न केवल छात्र बल्कि अभिभावक भी दहशत में हैं। जनता दल यू के प्रदेश अध्यक्ष सूरज जायसवाल जी ने एचआरडी मिनिस्टर और माननीय मुख्यमंत्री से जनहित और छात्र सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यह मांग की है कि इस वर्ष को जीरो एकेडमिक वर्ष घोषित करने की कृपा की जाए।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, जनता समाचार। अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।